जय माता दी मित्रों। धरणी गर्भ संभूतम विद्युत कांति समप्रभ कुमारम शक्ति हस्तम च तम मंगलम प्रणमाम्यहम। जी हाँ मित्रों, एक जून से मंगल का राशि परिवर्तन होने जा रहा है। मंगल देव विगत मीन राशि से निकलकर एक जून में मेष राशि में जाने वाले हैं। 12 जुलाई 2024 तक यानी करीबन करीबन 42 दिन मेष राशि यानी अपने घर के अंदर रहने वाले हैं, रोचक योग बनाने वाले हैं। तो छह राशियों के जीवन में बड़ा यू टर्न आने वाला है, यानी छह राशियों का बारह में से छह राशियों को कुछ ना कुछ अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इस कार्यक्रम में पूरा का पूरा डिटेल में चर्चा करेंगे। मंगल का जो रोचक योग है वो कैसे छह राशियों का जीवन चक्र, भौतिक चक्र, शरीर का चक्र बदलने वाला है, क्या अच्छा क्या बुरा रिजल्ट मिलेगा, इसके बारे में इस कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे। तो एक जून 2024 को मंगल का राशि परिवर्तन, सबसे पहले हम मेष के बारे में बात करेंगे। तो ये मेष राशि की आपके सामने कुंडली आ रही है। मंगल जो है आपके लगन भाव में में बैठे हैं और लगन में जब भी मंगल बैठते हैं, हालांकि यह मांगलिक की भी पोजीशन होती है लेकिन इसको राजमंगली कहा जाता है। ऐसे व्यक्तियों को राजसी सुख प्राप्त होता है, यानी तिरालीस दिन आपकी आपके किए गए प्रयास का आपको लाभ मिलेगा, आपको अच्छा धन लाभ, करियर में अच्छा लाभ, यानी यहाँ पर आपके भौतिक और राजसिक सुख को बढ़ाने वाला है। और आजकल राजसिक सुख मित्रों धन से है, तो ऑब्वियस सी बात है आपका धन या कुछ ना कुछ अच्छा लाभ होता हुआ नजर आएगा। लेकिन लगन में मंगल हेल्थ के लिए खराब होता है, फोड़े फुंसी, एलर्जी की प्रॉब्लम, पेट की बार बार समस्या, कॉन्स्टिपेशन की समस्या लगन का मंगल देगा। साथ ही साथ मंगल की जो चौथी की जो चतुर्थ दृष्टि होती है मित्रों, वो आपके चतुर्थ भाव में बैठी है, यानी चतुर्थ भाव जो है परिवार का होता है। तो यहाँ पर परिवार के साथ में आप इन तिरालीस बयालीस तिरालीस दिन के अंदर कोई यात्रा का प्लानिंग कर सकते हैं, कोई यात्रा कर सकते हैं, यानी कि यात्रा में जाने के आपके योग बनते हैं। विद्यार्थियों के लिए भी चतुर्थ भाव देखा जाता है विद्या के लिए, तो विद्या में भी विद्यार्थियों को अच्छा रिजल्ट मिलेगा, अच्छी जगह एडमिशन होने के मेष राशि वाले जातक और जातिकाओं के योग बनते हैं, या विद्या के लिए दौड़ भाग में कुछ ना कुछ प्रतिफल शुभ मिल रहा है। मंगल की जो सप्तम दृष्टि है वो आपके सेवंथ हाउस यानी दाम्पत्य जीवन में, तो यहाँ पर जो कुंवारे लोग हैं उनका विवाह शादी का योग बनेगा। रिलेशन में मनमुटाव है तो वो अच्छा होगा, प्यार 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 प्रेम बयालीस दिन बहुत ज़्यादा बढ़ जाने वाला है, दाम्पत्य जीवन अच्छा है। मंगल की आठवीं दृष्टि आपके अष्टम भाव में, यानी कि कहीं ना कहीं मेष राशि वाले लोग पैतृक गांव की यात्रा, माता पिता के घर की यात्रा करने वाले, इसका योग नजर आ रहा है। यानी कुल मिला के जो रोचक योग मेष राशि में बन रहा है मंगल का, तो करियर में अच्छी ग्रोथ देने वाला है, ऐसी संभावना लग रही है। बाकी आपकी कुंडली में कैसा है उसके लिए आपको seven two one zero one two four two eight seven जो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर आ रहा है, इसमें नाम, date date of birth, time of birth, place of birth भेज के आप मुझसे टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और मंगल देख सकते हैं आपकी कुंडली में रोचक योग बना रहा है तो आपके लिए कैसा है। वैसे जनरली अच्छा है। इसी प्रकार से दूसरी राशि है जिसको मंगल के परिवर्तन से रोचक योग से फायदा या नुकसान होने वाला है, वो है वृषभ राशि। तो ये वृषभ राशि की कुंडली है, मंगल आपके बारहवें भाव में बैठे हैं। देखिएगा जहां एक लिखा है वहां पर मंगल बैठे हैं। बारहवें भाव के अंदर मंगल बहुत अच्छा नहीं कहा जाता। ऐसे में व्यक्ति मांगलिक भी होता है, गुस्सा भी उस पर बढ़ जाता है, लेकिन बारहवें भाव में कुछ अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का फल मिलता है। यानी बयालीस दिन या तो आप प्रॉपर्टी का रेनोवेशन कराएंगे या प्रॉपर्टी पे आपका खर्चा, वाहन पे आपका खर्चा, क्योंकि खर्चे का भाव है, या बिजली, इंस्ट्रूमेंट, मशीनरी, कंप्यूटर डिवाइस अचानक अचानक खराब होगी, कभी ये खर्चा, कभी वो खर्चा, कभी ये खर्चा, कभी परिवार पे खर्चा, कभी भाई पे खर्चा, तो खर्चे का भाव आपका बढ़ रहा है वृषभ राशि वालों का। तो बयालीस दिन आपको बहुत ज़्यादा धन खर्चने पड़ सकते हैं। मंगल की बारहवें भाव से चतुर्दृष्टि आपके तृतीय भाव पे बैठी है, तो कहीं ना कहीं लंबी दूरी की यात्रा, विदेश यात्रा, यानी कि नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ की यात्रा आपकी लिखी हुई है। या कुछ लोग विदेश से इंडिया आएंगे, कुछ लोग इंडिया से विदेश जाएंगे, ऐसा योग नजर आ रहा है। मंगल की सातवीं दृष्टि आपके छठे भाव में बैठी है। जी हाँ, छठे भाव के अंदर बैठी है, तो कहीं ना कहीं ये जो सातवीं दृष्टि है आपको अच्छा बुरा दोनों प्रकार का बयालीस दिन रिजल्ट देने वाली है। पहला, करियर में खासकर नौकरी वालों को पद प्रमोशन के अच्छे योग, साथ ही साथ पद के साथ में नया प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है, नई जॉब का ऑफर मिल सकता है। तो कुल मिला के करियर में तो पद, पावर, रुतबा बढ़ाने का काम करेगा मंगल। लेकिन क्योंकि छठा भाव रोग का भी होता है तो पेट की कॉन्स्टिपेशन की समस्या से आप रहेंगे, हाइपरटेंशन आपको रहेगा, बात बात पे आपको वृषभ राशि को गुस्सा आएगा, इसलिए झड़प भी होगी, फोड़े फुंसी एलर्जी की समस्या भी भाई रहेगी। तो कुल मिला के मंगल का जो ये राशि परिवर्तन है बयालीस दिन अच्छा और बुरा दोनों तरह का रहने वाला है। अब तीसरी राशि के बारे में बात कर लेते हैं। तो तीसरी राशि है सिंह राशि। तो सिंह राशि पे कैसा रहेगा, ये सिंह राशि की कुंडली आपके सामने आए। मंगल आपके नवम भाव में बैठे हैं। जी हाँ, जहां एक लिखा है यहाँ मंगल बैठे हैं, और ये केंद्र और त्रिकोण में मंगल का बैठना बड़ा लाभकारी है। आपकी कुंडली में आ, कहीं ना कहीं एक जून के बाद रोचक नाम का योग एक्टिव होगा। मंगल जो है नवम भाव भाग्य का होता है, तो भाग्य में वृद्धि होगी, यानी भाग्य से आपको बहुत सारी चीज़ें, अचानक धन मिल सकता है, अचानक कहीं से जॉब का ऑफर आ सकता है, अचानक जिस काम को आप आज खो बैठे थे, जिस रिलेशन को आप आप आज खो बैठे थे, जहां से पैसा लेना था आप सोचा कि आप धन डूब गया, वहां से कुछ ना कुछ आपको निकलता हुआ, कोई रास्ता निकलता हुआ नजर आएगा, क्योंकि मंगल नवम भाव में भाग्य की वृद्धि करते हैं। कहा जाता है ना, जन्मते जायते शूद्र।
और भाग्यादि द्विज उच्चते, जन्म से तो आप और मैं, हम दोनों शूद्र ही है महाराज, और शूद्र ही पैदा होते हैं, लेकिन भाग्य ही व्यक्ति को उच्च का, नीच का या करोड़पति, अरबपति, खरबपति, रंगपति बनाता है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो भाग्य वृद्धि से धन में आपको लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है। सिंह राशि को करियर में कोई ना कोई बड़ा लाभ आपको मिलेगा, यानी करियर में कुछ बयालीस दिन अच्छा परिवर्तन नजर आ रहा है। नवम भाव से मंगल की चतुर्दृष्टि आपके ला, आपके लाभ भाव पे, आपके व्यय भाव पे है, यानी कि बारहवें भाव पे है। तो कहीं ना कहीं ये दृष्टि इतनी अच्छी नहीं है। बयालीस दिन जहां पर आपको करियर में लाभ, कुछ धन का लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है, वहां पर किसी संबंधी के लिए या अपने लिए अस्पताल के चक्कर, डॉक्टर के चक्कर या किसी काम के लिए कोर्ट या थाने के चक्कर भी भाई आपको हल्के फुल्के लगाने पड़ सकते हैं। ये थोड़ा नेगेटिव है दृष्टि। साथ ही साथ मंगल की सातवीं दृष्टि देखा जाए तो आपके तृतीय भाव, जहां सात नंबर लिखा है वहां पर आपकी मंगल की दृष्टि सीधी जा रही है, तो कहीं ना कहीं लंबी दूरी की यात्रा इन बयालीस दिनों में आप प्लान कर सकते हैं। अगर आप विदेश में रहते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी सिंह राशि है तो आप अचानक इंडिया आ सकते हैं या कहीं विदेश जा सकते हैं या फिर इंडिया वाले विदेश जा सकते हैं, अचानक यात्रा के आपके योग बनेंगे। ये जो दृष्टि है विद्यार्थियों के लिए भी अच्छा है, विद्यार्थियों को इंस्टीट्यूशन मिल सकता है, विद्यार्थियों का कहीं एडमिशन हो सकता है, विद्यार्थियों के लिए भी लाभकारी है, सिंह राशि के लोगों के लिए लाभकारी है। मंगल की एक और दृष्टि होती है मित्रों आठवीं, तो मंगल की आठवीं दृष्टि से कहीं ना कहीं आपके चतुर्थ भाव, जहां आठ नंबर लिखा है वहां चतुर्थ भाव को देख रहे हैं, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी के रेनोवेशन के, प्रॉपर्टी या वाहन बुक कराने के, कोई चीज़ आप खरीदने के योग नज़र आ रहे हैं, यानी कुछ ना कुछ मंगल के कारण आपका प्रॉपर्टी या वाहन का योग बन जाता है। तो कुल मिला के सिंह राशि के लिए अच्छी ही सेवेंटी परसेंट अच्छा ही मंगल का गोचर है। अगली राशि के बारे में बात करें तो वो है लिब्रन तुला राशि। और तुला राशि वालों को बोलता हूं, आप मेरा फेसबुक चैनल देखते हैं, यूट्यूब देखते हैं, सब्सक्राइब करो और नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन करो। अगर आपको लगता है कि हम वीडियो में मेहनत करते हैं, आपको ग्राफिक्स से समझाते हैं, तो भैया आपको नोटिफिकेशन आइकन भी ऑन करके वीडियो देखनी चाहिए। चलिए आप तुला राशि के बारे में बात कर लेते हैं। तो तुला राशि के लिए बात करें तो तुला राशि के सप्तम भाव में बैठे हैं। हालांकि मंगल सप्तम भाव में मंगली होता है जाता, याद रखिएगा, लेकिन ये गोचर है तो हम इसे मंगली नहीं मानेंगे। सप्तम भाव के अंदर जब भी मंगल बैठता है, वो भी गोचर में बात कर रहा हूं, तो कहीं ना कहीं पार्टनर से आपके रिलेशन बहुत अच्छे हो जाते हैं, या पुरा, पुराना पार्टनर है वो उससे रिलेशन अच्छे हो जाते हैं, रूठे हुए से रिलेशन अच्छे हो जाते हैं। साथ ही साथ पार्टनर को करियर में लाभ होता है। अगर आपका पार्टनर बेरोजगार है तो उनको नौकरी के ऑफर मिलेंगे, पद धन लाभ के ऑफर मिलेंगे, रिलेशन आपका गुड हो जाएगा और जो कुंवारे हैं उनका विवाह का योग खुल जाएगा, कहीं ना कहीं आपकी पत्रिका मिल जाएगी, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ सप्तम भाव में जो मंगल है, क्योंकि ये केंद्र का भाव है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर रोचक योग बन रहा है, तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं से बयालीस दिन में आपको खूब धन प्राप्त होगा।
विदेश से कोई ना कोई लाभ आपको प्राप्त होगा, या तो डॉलर में इनकम आएगी, कोई विदेशी व्यक्ति से आपको तुला राशि को लाभ होगा, या विदेश से कुछ ना कुछ आपको लाभ होता हुआ नजर आ रहा है। तो ये जो तिरालीस दिन है वो बड़ा लाभकारी है। साथ ही साथ मंगल की चौथी दृष्टि आपके दसम भाव, जहाँ चार नंबर पे लिखा है वहां पर पड़ी है तुला राशि की, तो ये दृष्टि करियर में पदलाभ देगी, आपकी पावर बढ़ जाएगी, ऑफिस में आपका रुतबा बढ़ जाएगा, सीनियर आपके काम की तारीफ करेंगे, आपका सिलेक्शन किसी ना किसी काम में सिलेक्ट हो जाएगा। तो मंगल का ये जो चौथी दृष्टि है बयालीस दिन आपके लिए बड़ी आ, अच्छी है। साथ ही साथ आ, मंगल की आ, सातवीं दृष्टि, यानी यहाँ से हम देखेंगे तो सीधा आपके ही राशि पे बैठ रही है, तो थोड़ा सा देखा जाए हेल्थ आपकी गुड हो जाएगी। जो तनाव चल रहा है, जो टेंशन चल रही है, जो दुविधा चल रही है, करूँ ना करूँ, बहुत ज़्यादा दुविधा तुला राशि को चल रही है, उसमें भी आप स्ट्रेट फॉरवर्ड कुछ निर्णय लेने वाले हैं, अपने फ्यूचर के लिए निर्णय लिखने लेने वाले हैं, ऑनलाइन या कुछ आप नया चीज़ सीखने वाले भी हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। तो यहाँ पर टेंशन से मुक्ति नजर आ रही है और मंगल जब अच्छे होंगे तो आपका भी अच्छा करेंगे और आत्मविश्वास में वृद्धि और कुछ सीखने का मौका मिलेगा। साथ ही साथ मंगल की आठवीं दृष्टि आपके धन भाव पे है, क्योंकि मंगल आपके सप्तम में बैठा, वहां से धन भाव को देख रहा है, यानी यहाँ पर दृष्टि है। और मंगल क्योंकि रोचक योग बना रहा है तो धन भाव बढ़ जाएगा, खूब धन लाभ आपको तिरालीस दिन होता हुआ नजर आ रहा है। मार्केट में रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन आपको मिलता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ कोई बड़ा धन लाभ या आप नौकरी करते हो धन में जबरदस्त इंक्रीमेंट, एक्स्ट्रा इनकम के योग आपको नजर आएंगे। तो कुल मिला के तुला राशि के लिए भाई ये बयालीस दिन बहुत ही लाभकारी नजर आ रहे हैं गोचर के वाइज। बाकी आपको अगर अपने बारे में जानना है, क्योंकि जनरल है मित्रों, यदि आपको अपने कुंडली में बारे में जानना है, व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, इसमें हाय हेलो ना भेजे, आप नाम, date of birth, time of birth, place of birth भेज के मुझसे टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक कर लो, टेलीफोन पे बात कर ले। तो अब बात करते हैं अगली राशि जिसपे मंगल के गोचर का परिवर्तन होगा, राजयोग का परिवर्तन होगा, रोचक योग का परिवर्तन होगा, वो है स्कॉर्पियन यानी वृश्चिक राशि के ऊपर। तो वृश्चिक राशि की ये कुंडली आपके सामने आ रही है। मंगल आपके छठे भाव में बैठा है, यानी छठे भाव के अंदर, क्योंकि ये रोग भाव होता है मित्रों, लेकिन ये कंपटीशन का भी भाव है। यहाँ पर मंगल दो तरह के रिजल्ट देगा, अच्छा भी और बुरा भी। पहला, करियर में पद प्रमोशन के योग बनते हैं, नौकरी से संबंधित, व्यापार से संबंधित कोई डील, कोई काम, कोई नई नौकरी आपकी बनती हुई नजर आएगी, कोई कॉन्ट्रैक्ट, कोई बॉन्ड बनता हुआ नजर आएगा, विद्यार्थियों का एडमिशन होता हुआ नजर आएगा। करियर के लिए छठे में मंगल सबसे बेस्ट है, लेकिन हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। कहीं पर आपको पेट की प्रॉब्लम, आपको एलर्जी, स्किन की एलर्जी की प्रॉब्लम हो सकती है, ऐसा योग नजर आ रहा है। पार्टनर, गर्लफ्रेंड, लव पार्टनर से आपके अनबन बयालीस तिरालीस दिन आपकी ज़्यादा रहेगी, आप महसूस करेंगे। साथ ही साथ मंगल की जो चौथी दृष्टि है आपके नवम भाव में बैठी है। जी हाँ, मंगल छठे भाव से नवम भाव में देख रहे हैं, तो नवम भाव भाग्य का होता है, भाग्य में वृद्धि करेगा, जिस वजह से स्टूडेंट को विद्या में अच्छा रिजल्ट मिलेगा, स्टूडेंट के किए गए प्रयास वृश्चिक राशि के सफल होते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ आपके लंबी दूरी की यात्रा के, विदेश यात्रा के योग बनते हैं। कुछ लोग विदेश से इंडिया आएंगे, माता-पिता से मिलेंगे, या कुछ लोग विदेश जाएंगे, कुछ लोग साउथ जाएंगे, नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ आएंगे, यानी लंबी दूरी की यात्रा के योग नवम भाव से दिखता है। फिर मंगल की सप्तम दृष्टि, यानी कि मंगल की सप्तम दृष्टि आपके व्यय भाव पे है, यानी यहाँ पर आपका एक तो खर्चा बढ़ जाएगा इस समय पे। आपके बयालीस तिरालीस दिन आप खर्चे बढ़ाने वाले हैं, यानी बेरोक टोक बहुत सारे खर्चे आप करने वाले हैं, यानी कि खर्चे आपके बढ़ जाएंगे, जो सेविंग है थोड़ी कम हो सकती है। आपका स्थान परिवर्तन या काम में बड़ा परिवर्तन, नया प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है। मशीनरी, बिजली पे आपका खर्चा हो सकता है, यानी यहाँ पर आपके खर्चे बढ़ने वाले हैं। तो वृश्चिक राशि के लिए तिरालीस दिन एक तो खर्चों में वृद्धि होगी, करियर में बहुत अच्छा है, लेकिन पत्नी से अनबन और हेल्थ के इशू रहेंगे, यानी प्लस माइनस वाले रिजल्ट मिलेंगे। इसी प्रकार से एक अगली राशि जिसपे मंगल के रोचक योग का परिवर्तन होगा और बयालीस दिन रहने वाला, वो है कुंभ राशि। तो कुंभ राशि में देखा जाए तो तृतीय भाव में मंगल बैठे हैं। तृतीय भाव में मंगल शनि बहुत ही दिग्बली स्थिति में होते हैं। तो यहाँ पर पराक्रम के स्वामी पराक्रमेश स्वयं पराक्रमे भाव में बैठे हैं, तो तो क्या ही कहना, यानी कि मंगल यहाँ पर बैठे हैं तो कहीं ना कहीं रोचक योग एक्टिव होगा यहाँ पर। साथ ही साथ आप ये करेंगे क्या, तृतीय भाव में मंगल, मंगल पद धन में वृद्धि, करियर में आपको बड़ा लाभ तिरालीस दिन तक आपको नजर आएगा। अगर आप खेलों के खेलों में आपका इंटरेस्ट जाग जाएगा कुंभ राशि का, कुछ एक्टिविटी आप ज्वाइन करेंगे, कुछ जिम करेंगे, कुछ योगा करेंगे, कुछ ना कुछ एक्टिविटी अपनी बॉडी को फिट करने में, क्योंकि पराक्रम भाव में बैठा है तो एनर्जी बढ़ा देगा कुंभ राशि की, तो अपने को फिट करने के लिए स्विमिंग ज्वाइन करेंगे, कोई गेम ज्वाइन करेंगे, यानी आप एक्टिवली बड़े फिट हो जाएंगे क्योंकि मंगल यहाँ पर बैठा है। और तो और मित्रों, ये जो मंगल तृतीय भाव में करियर में भी आपको बड़ा लाभ देगा, यानी करियर में भी अच्छी ग्रोथ देगा। व्यापार करते हैं, नौकरी करते हैं, ये बयालीस दिन आपके लिए बहुत अच्छे हैं। साथ ही साथ बयालीस दिन आपकी नदी पहाड़ों की यात्रा, समुद्र की यात्रा, गांव की यात्रा, यात्रा पे यात्रा कुंभ राशि की हो सकती है। तृतीय भाव ट्रैवलिंग भाव होता है, तो यहाँ पर यात्रा के भी योग नजर आ रहे हैं। तो कुछ लोग यात्रा करेंगे कुंभ राशि वाले, कुछ लोग करियर में बिजी रहेंगे और कुछ लोग अपनी हेल्थ बनाने वाले हैं। तो कुछ मिला के यहाँ पर बिजी रखेगा मंगल। साथ ही साथ मंगल यहाँ की से चतुर्दृष्टि कहीं ना कहीं आपके छठे भाव में बैठी, तो छठे भाव जो होता है वो रोग के लिए होता है, तो ये दृष्टि अच्छी नहीं है। पेट संबंधी फोड़े फुंसी की समस्या, हल्की एलर्जी, इन्फेक्शन की प्रॉब्लम भाई मंगल के कारण आपको एक हफ्ता पाँच दिन परेशान कर सकती है। तो बयालीस दिन में पाँच दिन तो थोड़ा इसकी टेंशन रहेगी। साथ ही साथ मंगल की जो सप्तम दृष्टि है, यानी मंगल यहाँ तृतीय भाव में बैठा हो, सप्तम दृष्टि आपके नवम भाव को, को को एक्टिव कर रहा है। नवम भाव आपका यात्रा का भाव होता है और खासकर लंबी यात्रा का। तो कुंभ राशि वाले कुछ लोग विदेश यात्रा करने वाले हैं, लंबी दूरी की यात्रा नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ में, या फिर कुछ लोग बाहर रहते हैं वो इंडिया आने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। यानी विदेश यात्रा का भाव जब भी एक्टिव होगा तो लंबी दूरी की यात्रा करने के योग है। नवम भाव विद्या के लिए है, तो जो कुंभ राशि वाले विद्यार्थी हैं उनको भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जो आप मेहनत कर रहे हैं उसका प्रतिफल आपको मिलता हुआ बयालीस दिन में नजर आ रहा है। मंगल की अष्टम दृष्टि देखा जाए तो आपके दसम भाव में, यानी दसम भाव कर्म का क्षेत्र होता है, कर्म जो भी आप कर्म करते हैं, जो भी आप काम करना चाहते हैं, तो उस भाव को एक्टिव करता है। तो यहाँ पर करियर में अच्छी गुड न्यूज़ आपको प्राप्त होगी, पद प्रमोशन के योग, लेकिन उसके साथ में क्योंकि मंगल तृतीय से आ, से दसम को दृष्टि दे रहा है, तीसरे से दसम को, तो तीसरा भी भाव एक्टिव है और द, और दसवां भी, तो कहीं ना कहीं अगर आपको पद प्रमोशन मिलेगा, नई जॉब का ऑफर मिलेगा, तो आपको घर को छोड़ के दूर जाना पड़ सकता है, या फिर पद प्रमोशन के साथ में आपका प्रोजेक्ट चेंज हो सकता है, कुछ ना कुछ चेंज होगा, या फिर आपका स्थान परिवर्तन हो सकता है, लेकिन पद प्रमोशन के आपके योग बनते हैं। या फिर नया जॉब का ऑफर मिलेगा तो भैया थोड़ा दूर जाना पड़ेगा, ऐसा योग नजर आ रहा है, लेकिन जॉब आपको अच्छी मिलेगी। तो कुल मिला के ये जो अष्टम भाव में दृष्टि है ये भी आपके लिए बड़ी लाभकारी है कुंभ राशि के लिए, तो ये आपको पद प्रमोशन का लाभ दे सकती है। तो कुल कुल मिला के ये जो छह राशियां हैं, खासकर कुंभ और तुला, इनको तो बेस्ट रिजल्ट इस मंगल के गोचर से मिलने वाला है। और मित्रों, ये कार्यक्रम आपको अच्छा लगा तो मेरे इस वीडियो को शेयर नहीं करेंगे आप, शेयर करें, कम सबको शेयर करें, और अगर यूट्यूब में देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन आइकन को मित्रों दबा दिया करो ताकि मेरी ज्योतिष की सारी अपडेट आपको मिलती रहे। जय माता दी।